अगली खबर में हम बात करते हैं केंद्र सरकार की अग्निपथ स्कीम का देश भर में विरोध हो रहा है। बिहार से निकले ये चिंगारी अब मध्य प्रदेश तक पहुंच गई है। प्रदेश के ग्वालियर और इंदौर शहर में प्रदर्शन हुआ है। ग्वालियर के गोला का मंदिर में सेना भर्ती की तैयारी कर रहे युवाओं ने चक्का जाम कर बीच सड़क पर टायर फूके हैं। उग्र युवाओं ने बिरला नगर रेलवे स्टेशन पर भी तोड़फोड़ कर दी है। कुर्सियां और पंखे तोड़ दिए। रेलवे ट्रैक पर आग भी लगा दी। एक ट्रेन पर ट्रैक से उठाकर गिट्टियां फेंकी गई। यही नहीं, बिरला नगर स्टेशन पर इंटरसिटी ट्रेन के शीशे भी फोड़ दिए गए। ग्वालियर में उपद्रव मामले में गुरुवार रात 11 बजे तक 5 FIR दर्ज हो चुकी हैं। एक मामला गोला का मंदिर में चक्का जाम, शासकीय संपत्ति की तोड़फोड़ और आगजनी का दर्ज हुआ है। इसके अलावा इन्हीं धाराओं में 2-2 मामले पड़ाव और GRP थाने में दर्ज हुए हैं। सभी में अज्ञात उपद्रवियों को आरोपी बनाया गया है। युवाओं के पथराव में 2 पत्रकार समेत 10 लोग घायल हुए हैं। हंगामे की खबर मिलते ही पूरे शहर में पुलिस फोर्स तैनात किया गया, लेकिन आक्रोशित युवाओं ने पुलिस को देखते ही पथराव शुरू कर दिया। पुलिस ने लाठीचार्ज कर युवाओं को खदेड़ा। रिजर्व फोर्स के आने के बाद हालात संभले। ट्रेन यातायात भी प्रभावित हुआ है। कई ट्रेनों को आगरा और झांसी पर ही रोक दिया गया है। कई ट्रेनें 4 से 5 घंटे लेट होंगी। कलेक्टर कौशलेंद्र विक्रम सिंह ने बताया कि स्थिति अब नियंत्रण में है। प्रॉपर्टी का मेजर लॉस नहीं है। SSP Amit Sanghi ने कहा, वीडियो फुटेज के जरिए हंगामा करने वालों की पहचान कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। शाम को कंट्रोल रूम में बैठक की जाएगी। ग्वालियर के मुरार छावनी में सुबह से ही युवा जुट रहे थे। पुलिस उनके इरादे भांपने में चूक कर गई। जब तक पुलिस को समझ पाती 500 से ज्यादा युवा जुट गए। घटना के कारण दिल्ली से भोपाल और भोपाल से दिल्ली की ओर जाने वाली ट्रेनें भी प्रभावित हुई हैं। रेलवे ने ट्विटर पर 3 ट्रेनों का रिशेड्यूल टाइम भी जारी किया है। सेना भर्ती को लेकर आक्रोशित युवाओं के तेवर देखकर लोगों को सेना भर्ती 2014 में हुआ उपद्रव का सीन याद आ गया है। तब ग्वालियर के मेला ग्राउंड में सेना भर्ती के दौरान हुए विवाद के बाद करीब 25 से ज्यादा गाड़ियां जला दी गई थी। पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव ने भी ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार युवाओं के सपने को कुचलने का प्रयास कर रही है।
और ये नई TOD योजना है उसको वापस लिया जाए और हमारे जो भाई हैं उनका पेपर निरस्त किया गया है उनको कराया जाए अभी तक और हमारी एज में 2 साल की छूट दी जाए।
उम्र बढ़ा दी जाए।